एक ऐसा मंदीर जहां पर किसी की भी मूर्ति का पुजा नहीं होती पलकी पुरुथिवी की गर्भ से निकली होई नो ज्वालों की पुजा की जाती है आज तक इसका कोई रहस्य कोई जान नहीं पाया आखिर ये ज्वाला कहां से कैसे निकल रही है केई भूब अग्यानिक ने केई किलोमीटर खुदाई केरने के बाद भी ये पता नहीं कैर पाये ये ज्वाला कहां से निकल रही है ज्वाला देवी के आखो कोई अभिवी लिभा नहीं सकता ये मंदिर कहां पर स्तीत है इन सभी रहस्य मई बातों को चांदने के लिए भीडियो में लाश तक बने रहना आप सच्ची महद्यप की भक्त हो तो कमेट पर लखना हर हर महद्य माता सती के 51 सकती पीठों से ज्वाला देवी मंदिर यहां बीना तेल और पती से 9 ज्वालाएं जल रही है जो माता के 9 लुका प्रतीक है मंदिर में सबसे बड़ी ज्वाला मुखी वो माता है जो ज्यादा बड़ा जल रही है वो माता है यह माना जाता है कि यह मंदिर चतियूग से है दुआपर यूग में पांडवो नेभी माता का दर्शन यह थे यह पर गुरू गुरुक नाथ ने घुर तपश्या करके माता से बरदन प्राप की जुआला देवी की जुआला से समंधित एक पुराणे कथा भी है कथा के अनुसर भक्त गुरुक नाथ मा जुआला देवी के पास बड़े भक्त थे और हमेशा भक्ति में निल थे एक बार भुक लगने पर गुरुक नाथ में मा से कहा की मा आप पानी गरम करके रखें कब तक मैं भीक्षा मागे आता हूँ जब गरुक नाथ भीक्षा लेने गे तो बापस लड़कर नहीं आई मान्यता है कि यह उही ज्वाला है वो माने ज्वालाई थी वहां से कुछी दूर पर बन्यकुन पर पानी से भाब निकलती मान्यता है कि कलिउक के अंत में गौरक नाथ ज्वाला देवी माता के पास वापस लड़कर आएंगी तक तक ज्वाला जलती रहेगी, आखबर भी नतमास तक हो गया माता के समने, ये 1542 से 1605 के मत ये घटना है, जो आखबर दिल्ली का राजा था, वासा आखबर ने जब ज्वाला माता के बाते में सुना, वो अपने सेना बुला कर, जिस ज्वाला को बुझाने के लिए कई बार नहीं भर जाए, और ज्वाला देवी की ज्वाला ले भी जाए, इसने में वो नमयाप रहे, बाद में वो माता के इस चमतकार को देखकर नतमस तक हो गया, आपने किये पर हाथ जोड के माता से ख्यामा मागी, सोभा मन सोने से का छट्र माता को चड़ाने पोहचा, लिकिन म माता ने उससे शिवकर नहीं किया, यह मंदीर हिमाचल प्रदेश के कांगडा ने स्तीत है, समय निकल कर ज्वाला माता के दर्शन करने जरूर जाए, एक बार जोड से बोले जय ज्वाला मा, एक बार कमेंट पर लेखिए जय ज्वाला मा, आपको भीडियो कैसी लेगी, कमे पर जरूर जनाएगा